हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है RK CLASSES YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम वैश्वीकरण के बारे में बात करेंगे। वैश्वीकरण क्या होता है, क्या इसकी आवश्यकता है और क्या इसके महत्व है। सबसे पहले बात करते हैं वैश्वीकरण का अर्थ। आज विश्व में तेज़ी से परिवर्तन हो रहे हैं और ये जो परिवर्तन है ये सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, तकनीकी तथा शिक्षा आदि सभी क्षेत्रों में दिखाई देते हैं। आज देखिए दुनिया में तेज़ी से परिवर्तन हो रहे हैं, हर क्षेत्र में परिवर्तन आपको दिखाई दे रहे हैं, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, तकनीकी, शिक्षा। वास्तव में वैश्वीकरण होता क्या है, विश्व के विभिन्न देशों के बीच इंटरेक्शन, अंतःक्रिया होती है। वास्तविक वैश्वीकरण क्या होता है, दुनिया के जो देश हैं उनके बीच में एक इंटरेक्शन की प्रक्रिया है, अंतःक्रिया की प्रक्रिया है। यह अंतःक्रिया विचारों, सामाजिक मूल्यों, शिक्षा, अर्थव्यवस्था, राजनीति तथा तकनीकी आदि सभी क्षेत्रों में हो रही है। तो दुनिया के विभिन्न देशों के बीच में जो अंतःक्रिया हो रही है, ये विचारों के क्षेत्र में, सामाजिक मूल्यों के, शिक्षा, राजनीति, तकनीकी, हर एक क्षेत्र में ये अंतःक्रिया हो रही है। दुनिया के जो विभिन्न देश हैं, एक देश से दूसरे देश में विचार जा रहे हैं, तकनीक जा रही है, तो सारा जो ये सिस्टम है ये वैश्वीकरण के कारण ही है। इसका कारण है सूचना व तकनीकी के क्षेत्र में विकास। अब सूचना और तकनीकी के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा विकास हो रहे हैं और इसके कारण सूचना जो है एक देश से दूसरे देश में तुरंत पहुंच जाती है। आज की हम बात करें तो इंटरनेट का युग है, तकनीक का युग है। एक सूचना जो है एक मिनट से भी कम टाइम में पूरे वर्ल्ड के अंदर जो है फैल सकती है। वैश्वीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित परिभाषाएं दी जा सकती हैं। अब वैश्वीकरण की परिभाषा देखते हैं। सबसे पहली है नाइट के अनुसार। इन्होंने वैश्वीकरण के बारे में क्या कहा है, वैश्वीकरण तकनीकी, वित्त, व्यापार, ज्ञान मूल्यों तथा विचारों की सीमा तक बढ़ते प्रवाह के साथ संबंध रखता है। जो वैश्वीकरण है वो तकनीकी, वित्त, व्यापार, ज्ञान मूल्य, विचारों, इनकी सीमा तक बढ़ते प्रवाह के साथ, मतलब इनके और जो है जो प्रवाह है उसके साथ संबंध रखता है।
अगली है लेचनर के अनुसार वैश्वीकरण का अर्थ है वैश्विक संबंधों का विस्तार, सामाजिक जीवन का विश्व स्तर पर संगठन तथा विश्व चेतना का विकास। इनके अनुसार वैश्वीकरण का अर्थ है वैश्विक संबंधों का विस्तार, सामाजिक जीवन का विश्व स्तर पर संगठन, विश्व चेतना का विकास। यानी कि जो दुनिया के देशों के बीच संबंध है उनका विस्तार होना और जीवन जो सामाजिक जीवन है लोगों का उसके अलग अलग संगठन और विश्व चेतना जो है पूरे वर्ल्ड के अंदर जो सोच विचार है उसका विकास होना। इसके बाद आगे बात करते हैं इसके महत्व और आवश्यकता के बारे में कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और इसकी नीड क्या है। वैश्वीकरण भारत के लिए आवश्यक बुराई की तरह हो गया है। इसका क्या मतलब है कि वैश्वीकरण आवश्यक भी हमारे लिए और ये एक बुराई की तरह भी काम कर रहा है। एक और तो जहाँ इसके कारण हम दुनिया के दूसरे राष्ट्रों से सीधे संपर्क में आए हैं। इसका फ़ायदा तो ये है कि हमारा जो संपर्क है वो दुनिया के विभिन्न देशों के साथ हुआ है। वहीं दूसरा इसका नकारात्मक पहलू भी है कि इसका क्या है, जो देश की संस्कृति है, आध्यात्मिक धरोहर है, इनके ऊपर बुरा और नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। आज हम लोग वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं, दूसरे देशों की हम लोग नकल करके हम अपने आप को मॉडर्न कहते हैं, पर जो हमारी सभ्यता संस्कृति है इसके एरिए से यदि हम मतलब इसके नज़रिए से देखते हैं तो हम लोग पिछड़ रहे हैं। सकारात्मक पहलू की बात करें तो लगता है कि इससे देश के जीवन को एक नवीन स्फूर्ति तथा ऊर्जा मिली है, क्योंकि हम तथा दूसरे सभी राष्ट्र अपनी संकुचित विचारधारा से निकलकर समस्त संसार के जितने भी देश हैं उनके बारे में अब हम लोग सोचने लगे हैं। ये है इसका सकारात्मक पहलू। आज देखिए संकट पड़ जाता है जब एक देश दूसरे देश की मदद करने के लिए तुरंत खड़ा हो जाता है, दूसरे देश की मदद करने के लिए तुरंत आ जाता है, तो ये भी वैश्वीकरण के कारण ही संभव हुआ है। फिर चाहे संकट मनुष्य जनित हो या फिर प्राकृतिक आपदा। इसके अतिरिक्त भारत तो सदैव ही वसुधैव कुटुंब की भावना को संजोए हुए हैं।
इसीलिए वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव, इसीलिए वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव, वैश्वीकरण का जो सकारात्मक प्रभाव है वो भारत पर ज़्यादा है। हमारे अंदर क्या है, वसुधैव कुटुंबकम की भावना है। इससे भारत का दूसरे राष्ट्रों के साथ आपसी जो निर्भरता है वो ज़्यादा बढ़ गई है। इससे अर्थव्यवस्था के बढ़ते हुए आर्थिक एकीकरण की प्रक्रिया भी कहा जाता है। वैश्वीकरण को क्या कहा जाता है कि अर्थव्यवस्था के बढ़ते हुए आर्थिक एकीकरण, मतलब आर्थिक एकीकरण की प्रक्रिया है। आर्थिक आधार पर भारत के लिए वैश्वीकरण भारतीय अर्थव्यवस्था को विदेशी प्रत्यक्ष निवेश के लिए खोलता है। यदि हम आर्थिक आधार की बात करते हैं तो जो भारत के लिए जो वैश्वीकरण है वो यहाँ पर डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट खोलता है, मतलब जो विदेशी हैं उनको आकर्षित करता है भारत में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। इससे विश्व के दूसरे विकसित तथा विकासशील राष्ट्र भारत में निवेश कर सकने में समर्थ होंगे। इन सब के अतिरिक्त वैश्वीकरण का महत्व निम्नलिखित आधार पर और बढ़ गया है। अब पहला पॉइंट है विश्व नागरिकता, वर्ल्ड सिटीजनशिप। अब वैश्वीकरण के कारण हम लोग पूरी दुनिया को एक मानते हैं। हम लोग ये नहीं मानते कि ये भारत का नागरिक है या अमेरिका का नागरिक है, मतलब जो हमारी जो सिटीजनशिप है उसको हम लोग वर्ल्ड सिटीजनशिप मानने लगे हैं। विश्व नागरिकता से अभिप्राय है कि प्रत्येक व्यक्ति को अब निजी स्वार्थ तथा निजी राष्ट्र, मतलब अपने अपने देश की जो भावना है उससे ऊपर उठाए आदमी। अब वसुधैव कुटुंब की भावना से काम करना होगा हमें, उससे संपूर्ण विश्व अपना, मतलब लोगों को क्या है, पूरी जो दुनिया है वो अपना घर लगेगा। सभी देशों के व्यक्तियों को अलग-अलग राष्ट्र के नागरिक के रूप में ना देखकर उन्हें भी अपने समान विश्व का नागरिक समझना चाहिए। इसके बाद आगे है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैली समस्याओं का समाधान। आज पूरा विश्व अनगिनत कह लो या अगिनत समस्याओं से त्रस्त है। पूरे दुनिया के अंदर पता नहीं कितनी तरह की प्रॉब्लम्स हैं। अब इनमें क्या है, कुछ जो समस्याएं हैं वो लगभग सभी देशों में समान है, जैसे कि जनसंख्या विस्फोट है, आधुनिक के लिबास में लिपटी हुई जो शिक्षा की व्यवस्था है, निर्धनता, बेरोजगारी, पर्यावरण जागरूकता, नैतिकता, ये सभी प्रॉब्लम जो हैं सभी देशों की कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। अगर दुनिया के जितने भी देश हैं सारे मिलकर इन समस्या के ऊपर विचार करेंगे तो इनके जो है ऊपर विजय पाई जा सकती है, कोई ना कोई सॉल्यूशन इसका ज़रूर निकल सकता है। विश्व बैंक आज उन समस्त राष्ट्रों को शिक्षा के क्षेत्र या फिर पिछड़े हुए क्षेत्र हैं। देखिए, विश्व बैंक जो शिक्षा के क्षेत्र में पिछड़े हुए हैं या अलग क्षेत्र में पिछड़े हुए हैं, उनको भी मदद उनकी कर रहा है। विकसित राष्ट्र तथा सबल राष्ट्र के से भी दूसरे गरीब तथा विकासशील देशों की हर संभव सहायता कर रहे हैं। इसे ही तो वैश्वीकरण कहते हैं। अब ये हम लोग वैश्वीकरण के आधार पढ़ रहे हैं। इसके बाद आगे है थर्ड पॉइंट है राष्ट्रीय विकास, नेशनल डेवलपमेंट। आज इस आधुनिकता के दौर में प्रत्येक राष्ट्र चाहता है कि उसका संपूर्ण विकास हो। ऐसे में उनकी सहायता के लिए दूसरे विकसित तथा सबल राष्ट्र उनकी सहायता कर राष्ट्र विकास में सहयोग दे सकते हैं, जिससे विश्व के देश एक दूसरे के और नज़दीक आ जाएं। अब जो वैश्वीकरण है इसका फ़ायदा ये भी है राष्ट्रीय विकास में, मतलब एक देश दूसरे देश की मदद करता है तो इससे क्या होता है, जो विभिन्न देश है वो एक दूसरे के नज़दीक आते हैं। फिर आगे है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयात निर्यात। अब जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है, इस ये भी इसके कारण पॉसिबल है। जो दुनिया के विभिन्न देश हैं उनके बीच में व्यापारिक संबंध बन चुके हैं, एक दूसरे से कृषि, वाणिज्य, तकनीकी, खनिज, मतलब बहुत सारी चीज़ों का आज आदान प्रदान हो रहा है। इससे क्या है, वैश्वीकरण को बढ़ावा मिलता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो बिजनेस होता है ये भी मदद करता है वैश्वीकरण में, या ये इसका बेस है, इसका आधार है। संचार साधनों का विकास। आज संचार के साधन जैसे प्रेस है, टेलीविज़न है, सूचना प्रतियोगी प्रौद्योगिकी है, इनमें बेतहाशा वृद्धि हुई है। विश्व के राष्ट्रों के बीच जो दूरियां हैं वो घटती जा रही है। आज जो दुनिया है वो संकुचित सिकुड़ी हुई हमें दिखती है। सभी राष्ट्र एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, आपसी सहयोग तथा सद्भावना का विकास हुआ है। तो ये सब जो है वो वैश्वीकरण के कारण ही हुआ है। तो ये जो पॉइंट है इनमें वैश्वीकरण के फ़ायदे और इसकी आवश्यकता के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। इसके बाद इसकी चुनौतियाँ क्या हैं कि भारत में वैश्वीकरण से क्या-क्या चुनौतियाँ आई हैं हमारे सामने, क्या-क्या प्रॉब्लम है या क्या-क्या चेंज हुआ है इंडिया के अंदर। एक और तो वैश्वीकरण के अत्यंत फ़ायदे हैं, तो दूसरी ओर इससे भारत में कड़ी चुनौतियाँ इसने खड़ी कर दी हैं। ये चुनौतियाँ भारत के जीवन से संबंधित प्रत्येक पहलू के ऊपर जो अपना प्रभाव नज़र आ रहा है इसका, या प्रभाव डाल रही है। इस वैश्वीकरण का सबसे ज़्यादा प्रभाव जो है हमारी संस्कृति, सभ्यता, जीवन शैली और हमारे जो नैतिक मूल्य हैं इनके ऊपर पड़ा है।
इसीलिए हमें कुछ ऐसी योजनाएँ बनानी होंगी जिनसे हम इस वैश्वीकरण के युग में अपनी हस्ती बनाए रख सके तथा विश्व के दूसरे राष्ट्रों के साथ हम लोग कंधे से कंधा मिलाकर चल सकें। तो इस वीडियो के अंदर हमने वैश्वीकरण के बारे में बात की है। वैश्वीकरण क्या होता है, इसका क्या अर्थ है, इसकी परिभाषाएँ और इसका महत्व और इसकी आवश्यकता। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर डालिएगा। मिलते हैं किसी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।